मेरे सभी पढ़ाकू भाई बहनों का दिल से नमस्कार। आज की वीडियो में हम बात करेंगे BA program, BCom program semester one और सेमेस्टर टू के जितने भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने इंग्लिश फ्लुएंसी वन ली है और इसके अंदर से आने वाला एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, एक नहीं बल्कि दो क्वेश्चन है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हर बार आपसे पेपर में पूछे जाते हैं। यानी कि जो पहला क्वेश्चन रहेगा वो रहेगा आपका डायरी एंट्री का, ठीक है, कि डायरी एंट्री क्या होती है और डायरी एंट्री कैसे लिखी जाती है, इसके लिए आपको एक टॉपिक दिया जाएगा। और दूसरा आएगा आपका व्लॉग राइटिंग का, ठीक है। तो ये व्लॉग राइटिंग और डायरी एंट्री दोनों चीज़ें हम लोग यहाँ पर अब जो है कंप्लीट करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं देरी ना करते हुए। तो ये रहा आपके सामने डायरी राइटिंग और व्लॉग पोस्ट को लिखने का पूरा का पूरा फॉर्मेट, और आपको डायरी राइटिंग में क्या लिखना है, ब्लॉग पोस्ट में क्या लिखना है, किस तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, सब कुछ मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं भैया डायरी राइटिंग होती क्या है। डायरी राइटिंग के लिए हमें सबसे पहले इसको जानना भी जरूरी है, क्योंकि जब हम डायरी राइटिंग लिखेंगे तो उसमें हमें ये चीज़ पता होनी चाहिए कि हम किस तरीके से उसको लिख रहे हैं। तो देखिए, diary entry is an activity which is very personal. तो डायरी एंट्री क्या होती है, एक ऐसी एक्टिविटी होती है जो कि थोड़ी सी पर्सनल होती है, है ना। It help you to maintain a record of thoughts and feelings in relation to your day to day experience, कि आपके जो दिन प्रतिदिन का जो एक्सपीरियंस रहता है, अनुभव रहता है, उस चीज़ को, उसमें आपके विचार हैं, उसकी अपने भावनाएँ हैं, इन सब चीज़ों को जो है आप रिकॉर्ड करके रखते हैं। Maintaining maintaining a diary does not require any formal skill of writing as it does not come with prescribe format. और ऐसा नहीं है कि भाई डायरी राइटिंग जो है आपकी कोई फॉर्मल उस टोन में आएगी, फॉर्मल स्किल होनी चाहिए, नहीं, बल्कि आपको इसको जो है बिल्कुल फ्री माइंड से लिखना है। All that you require it is eagerness to write and express yourself, और आपको सिर्फ इतनी ही ज़रूरत है कि आपको लिखने का शौक होना चाहिए बस। अब यहाँ पर जो हम देखते हैं कि some general pointers for diary writing, diary writing के लिए हमें क्या-क्या चीज़ों को ध्यान रखना है। तो देखिए आप जल्दी जल्दी से यहाँ पे समझ लीजिए, मैं अभी आपको एक पूरा फॉर्मेट भी दिखाऊंगा और उसके साथ में एक एग्जाम्पल भी दिखाऊंगा कि डायरी राइटिंग किस तरीके से लिखी जाती है, और आपको फुल मार्क्स की यहाँ पर गारंटी है कि आपको पूरे नंबर मिलेंगे ही मिलेंगे, क्योंकि ये बहुत ईजी टास्क है और इसके पूरे नंबर अब हर बार मिलते ही हैं। Number one, every entry that you make in the diary must have date. अब जो भी आप डायरी एंट्री लिखोगे सबसे पहले उसके अंदर डेट आनी चाहिए, ठीक है ना। आप उसके अंदर जो है डेट लिखेंगे और उसके बाद में आपका डे लिखा हुआ है तो आपको उसमें डे लिखना है, ठीक है। फिर आपका आ रहा है टाइम। अब एक और चीज़ याद रखिएगा, जो टाइम आप मेंशन करेंगे वो टाइम हमेशा जो है रात का मेंशन करेंगे, क्योंकि आप जब डायरी एंट्री करोगे तो इसका मतलब क्या है कि आप रात में ही बैठकर लिखोगे ना उसे घर में, ठीक है, कि आज पूरे दिन का क्या हुआ, या आज की जो शादी थी वहाँ गए थे तो वहाँ पर कैसा लगा, जहाँ पर आप घूमने गए थे वहाँ का सिनेरियो जो था क्या था। तो पहले आपको क्या लिखना है भैया, डेट लिखनी है, फिर आपको लिखना है इसके अंदर डे, और फिर उसके बाद में आपको मेंशन करना है इसके अंदर टाइम। और अगर आपको लगता है कि इसके अंदर जो है आप जो है प्लेस को ऐड कर सकते हो तो आप लिख सकते हो कि जैसे आप दिल्ली में हो तो दिल्ली का आपने जो है यहाँ पर लोकेशन लिख दी है, ठीक है। अब this will help you to Contextualize it when you read it at a later date, कि ये आपको बस ये याद दिलाने के लिए काम आएगा कि जब आप इसको बाद में कभी पढ़ोगे तो आपको पता रहेगा अच्छा 20 तारीख को सोमवार 10 बजे मैंने ये डायरी एंट्री करी थी, ठीक है ना। तो ये आपका फॉर्मेट रहने वाला है। मैं अभी आपको और दिखाता हूँ अच्छी तरीके से कि आपका फॉर्मेट कैसा होगा। और सबसे बड़ी बात देखो, आपको क्या करना है कि जो आपकी डायरी एंट्री है इसको स्टार्ट करोगे तो डियर डायरी, आप इसको कोई नाम भी दे सकते हो। जैसे आपने एनी फ्रैंक की जो डायरी, एनी फ्रैंक की जो डायरी है क्लास टेंथ के अंदर एक नॉवेल थी, तो वहाँ पर भी जो है उसने एक डायरी लिखी है, तो वो उसकी पर्सनल डायरी है। तो डायरी एंट्री के अंदर जो है आप डियर डायरी सैल्यूटेशन डाल सकते हो, या फिर आप किसी और नाम से जो है डियर डायरी को जो है रिप्रेजेंट कर सकते हो, ठीक है। अब डायरी एंट्री किस चीज़ पर लिखी जाती है? देखिए भाई, आपने कोई चीज़ देखी है, आप उसके बारे में बताना चाहते हो, या आप किसी बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ के सामने या फिर इंटरेस्टिंग चीज़ आपको मिली आज आपने देखी उसके बारे में बताना चाहते हो, या कोई वेडिंग थी, फेस्टिवल था, मतलब किसी भी चीज़ के ऊपर डायरी एंट्री हो सकती है। बस आपको अपने वहाँ पे व्यू शेयर करने हैं, ठीक है। आप खुश हो, आप दुखी हो, आप उसमें कुछ भी अपने अपने जो है इमोशंस को वहाँ पर जो है पोर डाउन कर सकते हो। जैसे कि एनी ने क्या कहा था कि उसके पास में बहुत सारे लोग हैं, पर उसने एक लाइन बोली थी कि paper has more patience than people, कि जो पेपर है ना इस पे और ज़्यादा पेशेंस होता है रेदर देन पीपल, कि लोगों से ज़्यादा जो है बड़े ध्यान से जो है पेपर सुनता है। तो इसलिए आपको जो है यहाँ पर डायरी एंट्री के अंदर इस चीज़ को ध्यान रखना है। देखिए सेम यहाँ पर जो दे रखा है, पर आपको इस तरीके से नहीं करना है, आपको पहले लिखनी है डेट, फिर आपको लिखना है डे, उसके बाद में आपको लिखना है टाइम, ठीक है। उसके बाद में आप लोकेशन अगर लिखना चाहते हो तो लिख सकते हो, वो ऑप्शनल में है, ठीक है। फिर डियर डायरी, या फिर अगर आप इसका नाम देना चाहते हो किटी, ठीक है, या डियर <clears throat> सोनी, मतलब जो भी आप नाम देना चाहते हो वो नाम इसके अंदर जो है ऐड कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद में आपको डायरी स्टार्ट करनी है। अब एक और चीज़ याद रखेंगे कि जो डायरी होगी वो आपकी ज़्यादा मतलब ऐसा नहीं है कि आप उसको बहुत बड़ा कर देंगे, बल्कि आपको जो है उसको सिर्फ डे टू डे की एक्टिविटी को आपको कंप्लीट करना है। और याद रखिएगा, इतना आपको अगर याद है उसके बाद का जो कॉन्सेप्ट है वो सिर्फ आपको subject plus second form of the verb plus object, इसी तरीके से आप लिखेंगे, ठीक है। तो मैं अभी आपको बता दूंगा किस तरीके से आपकी डायरी बनेगी, ठीक है। तो ये आपका एक डायरी, डायरी का जो है एक छोटा सा फॉर्मेट था। और उसके बाद में आपको एक और चीज़ याद रखनी है जो इसमें नहीं दे रखी है, until next time, until next time, ये लाइन आपको जरूर मेंशन करनी है, क्योंकि आप डायरी एंट्री कर रहे हो तो आप एक पेज में लिख कर नहीं छोड़ दोगे, बल्कि आप उसमें बार-बार जो है चीज़ों को फिल करोगे। तो उसके बारे में यहाँ पर जो है अनटिल नेक्स्ट टाइम वाली लाइन जरूर लिखनी है आपको एंड में, ठीक है। उसके बाद में आपको गुड नाइट और उसके बाद में अपना नाम वहाँ पर मेंशन करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। इस तरीके से आपकी डायरी एंट्री वहाँ पर कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। तो देखो यहाँ पर दोबारा से एक और डायरी एंट्री का फॉर्मेट यहाँ पर दिया गया है। तो मेरे हिसाब से तो आपको समझ आ गया है कि डायरी एंट्री में आपको क्या-क्या करना है। बस उसके बाद में हमारा जो दूसरा क्वेश्चन है, एक और जो इसी इंग्लिश फ्लुएंसी वन के अंदर पूछा जाता है कई बार कि भैया ब्लॉग पोस्ट से क्या समझते हो आप। अब ब्लॉग पोस्ट है क्या? अब ये भी सेम ना डायरी राइटिंग की तरह ही होता है, पर ये कहाँ पर पब्लिश होता है? ये इंटरनेट पर होता है। वो क्या है? वो आपकी भैया पर्सनल है, वो तो आपने लिखा इंडिविजुअल और अपने पास रख ली है ना। पर ब्लॉग राइटिंग क्या होती है? हम लोगों को दिखाते हैं, अपनी लार्ज ऑडियंस तक पहुंचाते हैं कि वो जो है इस पर फिर अपने विचार व्यक्त करें, इस पर रिएक्ट करें, इसको लाइक करें, अनलाइक करें, है ना। तो इस तरीके से जो है हम एक एक्सपेरिमेंट करते हैं कि बाहर जो है किस तरीके के लोग जो है उस चीज़ को पसंद करते हैं या नहीं करते हैं, तो उसे ब्लॉग पोस्ट कहा जाता है। अब blog post is an informal diary style writing published on the internet, ठीक है। तो ये भी क्या है, एक इनफॉर्मल डायरी स्टाइल होता है और जो पब्लिश होता है किस पर, इंटरनेट पर पब्लिश होता है। क्लियर है यहाँ तक? अब मैं आपको ब्लॉग पोस्ट के भी यहाँ पर जो है एक एग्जांपल दिखा देता हूँ कि आपके जो ब्लॉग पोस्ट हैं वो किस तरीके से हो सकते हैं। सबसे पहले ये भी देख लेते हैं कि some important pointers for writing a good blog. Good blog लिखने के लिए सबसे पहले आपको एक अट्रैक्ट अट्रैक्टिव और इंटरेस्टिंग हेडलाइन लिखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। और आपका जो भी सबसेक्शंस है वो बहुत ज़्यादा क्लियर होना चाहिए, इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर आपको लिखना है, इंफॉर्मेटिव होना चाहिए, है ना। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। और जो भी आपके ब्लॉग होते हैं तो उसके ब्लॉग के टाइप मैं बताता हूँ। देखो, पर्सनल ब्लॉग भी होते हैं, फैशन ब्लॉग भी होते हैं, ट्रैवल एंड लाइफस्टाइल ब्लॉग्स भी होते हैं, फूड ब्लॉग्स भी होते हैं, न्यूज़ ब्लॉग्स भी होते हैं, रिव्यू ब्लॉग्स भी होते हैं। तो ये हमारे जो है ब्लॉग्स के पॉइंट्स हैं, ठीक है। अब मैं आपको इसके सैंपल दिखा देता हूँ। तो देखते हैं अब जब यहाँ पर हम इसके एग्जाम्पल्स को कि किस तरीके से ब्लॉग पोस्ट हमारी होती है। देखिए, अब जो ब्लॉग पोस्ट होगा उसके अंदर आप जो है इमेज का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर जो देखो एक ब्लॉग पोस्ट बना रखा है, ठीक है। <clears throat> और उसके बाद में इसमें क्या कर रखा है, बस उसके टॉपिक को ले लीजिए और उसमें आपने जो है यहाँ पर कोई इमेज भी आप ऐड कर सकते हैं। बस डायरी एंट्री में क्या था कि डायरी एंट्री में आप सिर्फ जो है उसमें आप रिटर्न करते हैं और ब्लॉग पोस्ट के अंदर आप जो है अपनी ऑडियंस को जो है पिक्चर, वीडियो उसके अंदर ऐड कर कर जो है दिखा सकते हैं। इस तरीके से आपका जो है ब्लॉग पोस्ट आपका लिखा जाएगा। क्लियर है? I hope आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी और ब्लॉग पोस्ट और डायरी एंट्री आपको लिखना समझ में आ गया होगा। All the best for your exam. Thanks for watching.